हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड शिक्षा विभाग की न्यू अपडेट के बारे में। तो उत्तराखंड की जो बोर्ड परीक्षाएँ होनी थी वो स्थगित कर दी गई हैं, रद्द हो चुकी हैं और प्रमोशन की प्रक्रिया यहाँ पर चालू है। और ऐसे में जो है यहाँ पर सभी को पदोन्नत करने का निर्णय लिया गया है। और बीते साल जो है फेल सत्तावन हज़ार छात्र छात्राएँ भी पास होंगी। तो पिछले साल जो है सत्तावन हज़ार छात्र छात्राएँ भी इस बार पास करने होंगे। प्रदेश में नौवीं से दसवीं और ग्यारहवीं से जो है बारहवीं कक्षा में उत्तीर्ण होकर गए उत्तराखंड बोर्ड के छात्र छात्राओं को तो परीक्षा रद्द होने से लाभ मिलेगा ही, साथ ही जो है बीते वर्ष परीक्षा में जो है असफल रही छात्र छात्राओं को भी अगले कक्षा में जो है पदोन्नति मिलेगी। तो जो पिछले साल नहीं हुए थे प्रमोट, फेल हो गए थे, उनको भी अब यहाँ पर पास कर दिया जाएगा। प्रदेश सरकार के निर्णय के बाद जो है यहाँ पर इस वर्ष बोर्ड परीक्षाओं में जो है पंजीकृत सभी छात्र छात्राओं को जो है प्रमोशन किया जाएगा। तो जितनी भी पंजीकृत छात्र छात्राएँ हैं उन सभी को प्रमोशन किया जाएगा। वर्ष 2020 में जो है सत्तावन हज़ार से अधिक ऐसे छात्र छात्राएँ हैं जो बोर्ड परीक्षा पर जो है अनुत्तीर्ण थे। तो लगभग जो है उत्तराखंड बोर्ड परीक्षा में पिछले बार सत्तावन हज़ार अभ्यर्थी ऐसे थे जो अनुत्तीर्ण थे। इनमें से जो है अधिकांश ने इस साल भी परीक्षा के लिए जो है आवेदन किया था। हाई स्कूल व इंटर बोर्ड परीक्षा 2020 में जो है संस्थागत और व्यक्तिगत प्राइवेट और यहाँ जो रेगुलर आते होते कुल लगभग जो है दो लाख छियासठ हज़ार तीन सौ उन्नीस छात्र छात्राएं परीक्षा में शामिल हुए। और हाई स्कूल में भी यहाँ पर जो है डेढ़ लाख के करीब यहाँ पर किए गए थे और इंटरमीडिएट में भी एक लाख उन्नीस हज़ार एक सौ चौंसठ छात्र यहाँ पर परीक्षा दी थी। और वहीं हाई स्कूल में जो है एक लाख तेरह हज़ार एक सौ इक्यानवे उत्तीर्ण हुए और जबकि जो तैंतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ बच्चे थे वो अनुत्तीर्ण किए गए। और इंटर में भी यहाँ पर जो है पचानवे हज़ार छः सौ पैंतालीस छात्र यहाँ पर पास हुए और वहीं तेईस हज़ार के समथिंग, साढ़े तेईस हज़ार के समथिंग जो है असफल रहे। और फेल होने से जो है दोनों ही कक्षाओं में जो है लगभग सत्तावन हज़ार छात्र छात्राओं को जो है आगे नहीं बढ़ सके। और अब जो है यहाँ पर अनुत्तीर्ण हुई छात्र छात्राओं को भी यहाँ पर दो लाख इकहत्तर हज़ार जो है छात्र जो परीक्षार्थी हैं उनको बोर्ड परीक्षा के लिए जो है पंजीकृत किए थे। लेकिन कोरोना की दूसरी लहर के कारण जो है सरकार ने पहले हाई स्कूल जो है यहाँ पर हाई स्कूल और फिर जो है इंटरमीडिएट की परीक्षाएँ जो है रद्द कर सभी जो परीक्षाएँ हैं उस जो परीक्षार्थी हैं उन सभी को जो है प्रमोशन करने का निर्णय लिया है। तो सभी प्रमोशन यहाँ पर होंगे अब। और बोले शिक्षा अधिकारी तो 2020-21 में जो है बोर्ड परीक्षाओं के दौरान पंजीकृत सभी अभ्यर्थी उत्तीर्ण होंगे। जितने भी पंजीकृत कर रखा है सबको जो है उत्तीर्ण करना होगा, ये जो है बोला है अधिकारियों ने। और वहीं बात करें उत्तराखंड के सीएम ने जो है टीचरों के साथ जो है संवाद किया और मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने जो है नीति आयोग की ओर से जारी सतत विकास लक्ष्य जीडीएसजी सूची में जो है शिक्षा के क्षेत्र में जो है प्रदेश को चौथे रैंकिंग मिलने पर जो है शिक्षकों एवं विभाग के अधिकारियों को जो है बधाई दी और उन्होंने जो है शिक्षकों के साथ जो है वर्चुअल माध्यम से संवाद किया। साथ ही जो है अटल उत्कृष्ट विद्यालय की वेबसाइट लॉन्च की। तो इसके लिए जो है अटल उत्कृष्ट विद्यालय की जो है वेबसाइट जो है लॉन्च हो चुकी है और यहाँ पर जो है उत्तराखंड जो है चौथी रैंकिंग में है और फर्स्ट आने पर चाह रहा है। और वहीं बात करें उत्तराखंड की पुरानी पेंशन बहाली आंदोलन का जो है एक वर्ष हुआ पूरा। तो उत्तराखंड की पुरानी पेंशन बहाली को लेकर जो आंदोलन यहाँ पर चला हुआ था उसका एक वर्ष हो चुका है। देश प्रदेश में व्यापक महामारी के बावजूद राष्ट्रीय पुरानी पेंशन बहाली संयुक्त मोर्चा ने जो है अपने पुरजोर आंदोलन का एक साल पूरा कर लिया है। इस दौरान मोर्चा ने सभी कर्मचारियों के सामने अपने आंदोलन का रिपोर्ट कार्ड पेश किया। मोर्चे के प्रदेश प्रेस सचिव डॉक्टर कमलेश कुमार मिश्रा ने बताया कि मोर्चा जो है यहाँ पर सात जून से जो है निरंतर पुरानी पेंशन बहाली के लिए आंदोलन करने का जो है बीड़ा उठाया है, इस तरह से यहाँ पे कहा है। और वहीं अशासकीय महाविद्यालयों के कर्मचारियों की पिछले तीन माह से जो है रुका वेतन मिलेगा। तो प्रदेश में अशासकीय महाविद्यालयों के शिक्षक एवं कर्मचारियों को जो है पिछले तीन महीने से जो है रुका वेतन है वो मिलेगा। शासन की ओर से जो है वेतन के भुगतान के लिए जो है बावन करोड़ से अधिक की धनराशि यहाँ पर मंजूर की गई है और ये जो आपको वेतन था अब वो मिल जाएगा। और वहीं शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर जो है कार्रवाई के निर्देश, तो प्रदेश में जो है अशासकीय महाविद्यालयों के शिक्षकों के रुके प्रमोशन के मामले में शासन ने उच्च शिक्षा निर्देशक को जो है कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। तो जो प्रमोशन रुके हुए थे उसके लिए भी यहाँ पर जो है जारी कर दिए गए हैं, जो अशासकीय महाविद्यालय में प्रमोशन रुके हुए थे। और वहीं बात करें यहाँ पर 19 जून तक जो है बंद रहेंगे विविध और यहाँ पर महाविद्यालय। तो प्रदेश में कोविड की वजह से जो है समस्त विश्वविद्यालयों एवं महाविद्यालयों में जो है गर्मियों की छुट्टियाँ 19 जून तक जो है बढ़ा दी गई हैं और शासन की ओर से जो है इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया गया है। प्रदेश में महाविद्यालय में गर्मियों की छुट्टियाँ चल रही हैं और शासन की ओर से जो है जारी आदेश के मुताबिक समस्त विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय में जो है सात मई से लेकर बारह जून तक जो है गर्मियों की छुट्टियाँ घोषित कर दी थी। वर्तमान में जो है कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया गया और जिसे देखते हुए जो है समस्त विश्वविद्यालय और महाविद्यालय जो है 19 जून तक जो है गर्मियों की छुट्टियाँ यहाँ पर बढ़ा दी गई हैं। तो 19 जून तक जो है छुट्टियाँ यहाँ पर रहेंगी। और वहीं बात करें यहाँ पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि जो NCTE है उसने जो है ऑफिशियली अब जो है टीटी की जो वैधता थी वो यहाँ पर ऑफिशियली 2011 से जिन अभ्यर्थियों का यहाँ पर 2011 से यहाँ पर है और डेट भी आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर डेट आप लोग देखिए, अगर डेट के बारे में बात करें तो ग्यारह दो दो हज़ार ग्यारह जिसकी इस डेट से ठीक है, पहले का नहीं होना चाहिए, उसके बाद का, ठीक है। तो जिनका इसके बाद का टीटी क्वालिफाई है वो जो है आजीवन जो है अब टीटी वैलिड रहेगा, ये भी कहा गया है एनसीटी ने। हालाँकि शिक्षा मंत्री ने, जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने पहले ही घोषणा कर दिया गया था, लेकिन अब एनसीटी ने ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी कर दिया गया है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है ऑफिशियली हो चुका है।
और वहीं बात करें UKSSSC के एक न्यू अपडेट के बारे में, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं पद कोड जो है आपका 88.1 इसका जो है मेरिट लिस्ट निकाल रखी है और दूसरा जो है यहाँ पर एक सौ तेरह दशमलव एक इसकी जो है मेरिट लिस्ट निकाल रखी है। फोर्थ और जो है फिफ्थ मेरिट लिस्ट इनकी निकाल रखी है, आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं वेबसाइट में।
तो बात करने वाले हैं इसमें दो वैकेंसीज के बारे में। तो पहली वैकेंसी जो आ रखी है J B Pant university of agriculture and technology Pantnagar. तो यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत यूनिवर्सिटी में जो है वैकेंसीज निकल के आ रखी है यंग प्रोफेशनल वन और यंग प्रोफेशनल टू का। और इसमें जो है जो कैटेगरी वाइज अगर बात करें यहाँ पर, तो कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर वैकेंसीज है वाई पी वन जो कि यंग प्रोफेशनल वन है, इसमें पोस्ट है एस सी की और वन पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी की। और वाई पी सेकंड में जो है एस सी कैटेगरी की है। और यहाँ पर लिखा गया है कि if candidate of S C category are not available then the post will be filled through other categories. तो ये अगर एस सी की कैटेगरी नहीं मिलता है वाई पी टू में तो कोई और जो है उसको फिल किया जाएगा। अगर यहाँ पर सैलरी के बारे में बात करें तो ये है आपका पंद्रह हज़ार per month Y P one में, वाई पी टू में पच्चीस हज़ार पर मंथ यहाँ पर रखा गया है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो रिक्वायर्ड जो क्वालिफिकेशन है वाई पी वन में जो है graduation in agriculture science, biological science इस तरह से रखा गया है। और डिप्लोमा या डिग्री जो है होल्डर होना चाहिए इंजीनियरिंग में, टेक्नोलॉजी में। और वाई पी सेकंड में जो है यहाँ पर एम एस सी एग्रीकल्चर या एग्रोनॉमी है, प्लांट ब्रीडिंग है, तो इनमें होना चाहिए। और जो यहाँ पर एप्लीकेशन फिल करने की है चौदह छः को है। और ये जो है आपका डेट ऑफ जो इंटरव्यू होगा, यानी डायरेक्ट जो है इंटरव्यू के थ्रू होगा, चौदह छः को ही यह है आपका इंटरव्यू होगा। और जो टाइमिंग रखा गया है वो आपका ग्यारह बजे रखा गया है। तो गोविंद बल्लभ यूनिवर्सिटी में जो है जाकर आप इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं और वहाँ पर जो है आप इंटरव्यू चौदह तारीख को यहाँ पर दे सकते हैं, जो कि जून के महीने में चौदह तारीख को। और इसके लिए जो है ऑफिशियल वेबसाइट जाकर चेक कर सकते हैं, इसकी गोविंद बल्लभ पंत की ऑफिशियल वेबसाइट, वहाँ पर भी आपको ये मिल जाएगा। और वहीं बात करें यहाँ पर इसकी जो सेकंड वैकेंसीज है, जो कि जिला सैनिक कल्याण एवं पुनर्वास कार्यालय चंपावती यहाँ पर निकल के आ रखी है। इसमें जो है उपनल के माध्यम से संविदा कर्मचारी की नियुक्ति है। और जिला सैनिक कल्याण कार्यालय चंपावत में जो है कनिष्ठ सहायक लिपिक वर्ग में जो है एक पद की नियुक्ति उपनल के माध्यम से यहाँ पर होनी है। तो यहाँ पर जो है एक पद के लिए निकल रखी है उपनल के माध्यम से क्लर्क की। और इस हेतु जो है तीनों सेनाओं के जो है जेसीओ लिपिक, हौलदार लिपिक रैंक तक या उनके समकक्ष पद धारक पूर्व सैनिक जिन्होंने सेना में लिपिक पद पर कार्य किया हो आवेदन कर सकते हैं। तो जो यहाँ पर सेना में जेसीओ लिपिक पे पद पर रहा हो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो है computer, MS office, Excel, Hindi टंकण का जो है ज्ञान होना चाहिए और इंटरनेट का जो है पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। और लिपिक के लिए जो है चिकित्सा श्रेणी कम से कम जो है यहाँ पर S one H two A two P two E two इस तरह से यहाँ पर रखा गया है। तो ये चीज़ होना चाहिए। और इच्छुक अभ्यर्थी जो भी यहाँ पर होगा, पूर्व सैनिक अपना जो है पूर्व सैनिक अपना पंजीकरण 26 जून 2021 तक जो है जिला सैनिक कल्याण कार्यालय में जो है करा सकते हैं। और आयु सीमा जो है पचपन वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। और 29 जून 2021 को जो है कनिष्ठ सहायक के लिए जो है चयन हेतु सैनिक कल्याण सैनिक कल्याण कार्यालय चंपावत में जो है लिखित एवं साक्षात्कार होगा। तो 29 जून को यहाँ पर इसकी इंटरव्यू होगा, जो कि एक पद के लिए क्लर्क की पोस्ट यहाँ पर आई हुई है। तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं।